जय हिंद साथियों। साथियों आज हम लेकर हाजिर हैं BEd first year BEd first year के मोस्ट VVI क्वेश्चन के साथ। तो दोस्त आज का क्वेश्चन है खेल, बोले तो स्पोर्ट्स एंड क्रीड़ा। हालांकि देखा जाए तो खेल को ही संस्कृत में क्रीड़ा कहा जाता है, क्रीड, क्रीड मतलब खेल या खेलना। तो यहाँ पे जो मीनिंग है वो खेल है और क्रीड़ा है। तो खेल को यहाँ समझना है स्पोर्ट्स और क्रीड़ा का मतलब समझना है गेम। तो कुल मिलाकर क्वेश्चन ये हुआ कि स्पोर्ट्स एंड गेम्स में क्या अंतर है, यानी कि खेल और क्रीड़ा के बीच अंतर, बच्चों के अंतर के बारे में बातचीत करना और खेल के दौरान संघर्ष को हल कैसे करते हैं। मतलब कि आज के क्वेश्चंस को हम लोग डिस्कस करेंगे कि आखिर खेल और क्रीड़ा में क्या अंतर है और इस अंतर को बच्चे किस प्रकार एक दूसरे के साथ भिन्नता पाई जाती है, तो उसका हम लोग आंसर देखेंगे। तो चलिए इसका आंसर है खेल। तो खेल को हम लोग यहाँ इंग्लिश में बोले तो स्पोर्ट्स, खेल मतलब स्पोर्ट्स, और एक क्रीड़ा यूज किया है तो क्रीड़ा मतलब क्या, गेम्स। तो खेल में एक से अधिक व्यक्ति की परफॉर्म करता है, यानी कि जो खेल खेला जाता है स्पोर्ट्स जो होता है उसमें एक से ज़्यादा व्यक्ति शामिल होते हैं। जबकि क्रीड़ा, क्रीड़ा बोले तो गेम्स, तो गेम में क्या होता है, एक ही व्यक्ति परफॉर्म करता है। आप ऐसे सोचिए कि जब कोई बच्चा मोबाइल फ़ोन में, टीवी में, कंप्यूटर में जब गेम खेलता है तो ऐसा थोड़ा ना है कि सब दोस्त लोग उसके साथ शामिल होते हैं, नहीं, एक ही बंदा फ़ोन में खेल रहा है गेम, तो इसमें एक ही बच्चा खेल लेता है। लेकिन जैसे क्रिकेट हो गया, फुटबॉल हो गया, ये सब स्पोर्ट्स में आते हैं और इसमें एक से अधिक व्यक्ति फॉर्म करते हैं। तो याद रखिएगा पहला अंतर कि खेल जो होता है उसमें एक से अधिक व्यक्ति परफॉर्म करते हैं, मतलब शामिल होते हैं, जबकि क्रीड़ा में एक ही व्यक्ति परफॉर्म करता है। फिर आगे लिखा है खेल यानी कि स्पोर्ट्स करने वाले व्यक्ति को H B T I sports कहा जाता है। मतलब कि जो खेल खेलता है, जो स्पोर्ट्स में भागीदारी लेता है, उसको हम लोग H B T I sports कहते हैं। H B T I sports कहा जाता है, H B T I sports person कहा जाता है। जबकि क्रीड़ा खेलने वाले व्यक्ति को यानी कि गेम खेलने वाले व्यक्ति को प्लेयर कहा जाता है। याद रखिएगा प्लेयर मतलब क्या, गेम खेलने वाला को प्लेयर कहते हैं, जबकि स्पोर्ट्स खेलने वाले को H B T I sports person कहा जाता है। फिर आगे लिखा है खेल यानी कि स्पोर्ट्स में खिलाड़ियों का संपूर्ण प्रदर्शन देखा जाता है।
यानी कि जो स्पोर्ट्स खेला जाता है उसमें खिलाड़ियों का संपूर्ण प्रदर्शन देखा जाता है, यानी कि पूरे खिलाड़ी किस तरीके से खेल रहे हैं ये स्पोर्ट्स में देखा जाता है, जो एक खेल में विजेता को निर्धारित करता है। बिल्कुल सही, जो स्पोर्ट्स होते हैं तो उस स्पोर्ट्स में ये देखा जाता है कि कौन विजयी होता है, कौन जीतता है, इसका निर्णय इसका निर्णय स्पोर्ट्स में किया जाता है। परंतु गेम में ऐसा नहीं होता है, गेम में कोई विजय नहीं होता है, एक आप होते हैं और एक आपका विरोधी मोबाइल फ़ोन में होता है, एक कंप्यूटर में होता है। तो इस तरीके से खेल में एक विजेता को निर्धारित करता है। फिर अगर बात किया जाए नेक्स्ट, जरा इसको जूम करते हैं ताकि समझ में आएगा, दिखेगा फ्रेश क्लियर। तो आगे है, क्रीड़ा एक ऐसी गतिविधि है, यानी क्रीड़ा मतलब गेम, गेम एक ऐसी गतिविधि है, ऐसी मूवमेंट है जहां व्यक्ति की भौतिक क्षमताओं को देखा जाता है। अब देखिए गेम में क्या होता है, तो उसके भौतिक क्षमता को देखा जाता है कि उसका फिजिकल कितना फिट है, फिजिकल कितना पावरफुल है, तो इसको हम लोग क्रीड़ा के माध्यम से देखते हैं, यानी कि गेम के माध्यम से। फिर आगे उसके नीचे लिखा है, वास्तव में खेल और क्रीड़ा दोनों ही बच्चों के लिए मनोरंजन के साधन हैं। जिस प्रकार आज के डेट में एक मनोरंजन का साधन हो गया है मोबाइल फ़ोन, कंप्यूटर, टीवी, तो इस तरीके से बहुत पहले, अब ये धीरे धीरे इसकी जो है वैल्यू घटते जा रही है, लेकिन रियल पूछा जाए तो खेल और गेम यानी स्पोर्ट्स और गेम दोनों ही बच्चों के लिए मनोरंजन का साधन हुआ करता है। बहुत पहले ये बहुत प्रचलित था, लेकिन अब इसकी प्रथा धीरे धीरे घट रही है, क्योंकि अब मनोरंजन का साधन और टीवी, मोबाइल फ़ोन, इंटरनेट ये सब आ गया है। तो हालांकि अभी भी देखा जाए तो खेल खेल और क्रीड़ा दोनों के लिए क्या, दोनों जो है बच्चों के लिए मनोरंजन का साधन है। खेल एक गतिविधि को दर्शाता है जिससे शारीरिक गति शामिल होती है, यानी कि अगर खेल नहीं खेले तो उसके मूवमेंट को नहीं दर्शाएगा और जिससे शरीर का विकास, शरीर गति गतिशील नहीं होगी। उसके बाद लिखा है और आपके दिमाग को भी तरोताज़ा करती है। बिल्कुल सही, मतलब कि खेल खेलने से एक बच्चों का दिमागी एक औपचारिकता होती है वो बढ़ जाती है, सोचने की, समझने की, तो आपके दिमाग की क्या है को भी तरोताज़ा कर देता है वो खेल। खेल मानव जीवन में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, यानी कि खेल जो है मानव जीवन में एक बहुत इम्पोर्टेंट भूमिका निभाती है, यानी कि मानव जीवन में खेल को एक अच्छा महत्व दिया गया है, महत्व बताया गया है, क्योंकि ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि यह हमारे शरीर को मजबूत करता है, यानी हमारे शरीर को स्ट्रॉन्ग करता है। जब कोई खेल देखते हैं, फुटबॉल का खिलाड़ी जो है वो उसके फुटबॉल लगता है एकदम आयरन का बना हुआ है उसका बॉडी, इसलिए एकदम किसी से टक्कर भी जाता है तो कुछ नहीं होता है, क्योंकि उनका शरीर खेलते खेलते क्या है, मजबूत हो गया है। और अच्छे स्वास्थ्य को बढ़ाया जाता है, यानी कि खेल जो है अच्छा हेल्थ को बनाए रखता है। खेल बच्चों के समूह के बीच खेले जाते हैं और खेल जो है कहाँ खेले जाते हैं, तो एक बच्चा का ग्रुप होता है। अब देखिए खेल जब होगा तो एक बच्चा दूसरे बच्चे से बहुत ही क्लोजली इंटर बोल सकते इंटर क्लोजली रहेगा, बहुत ही एक दूसरे से क्लोज रहेंगे, दोस्ती बढ़ेंगी, बातचीत होते रहेंगी, तो दुश्मनी जैसा व्यवहार नहीं होगा, क्योंकि खेल क्या है, बच्चों के समूह के बीच खेले जाते हैं। और एक व्यक्ति को मानसिक शारीरिक रूप से बढ़ने में मदद करता है, यानी कि खेल क्या है, तो खेल जो है बच्चों के बीच में खेला जाता है और एक व्यक्ति को मानसिक और शारीरिक रूप से बढ़ने में मदद करता है, यानी कि मन से और शरीर से दोनों से स्ट्रोंग बनाता है और ध्यान केंद्रित करने की क्षमता को बढ़ाता है। यानी कि कोई भी जैसे बोर्ड पे जो सर बता रहे हैं उस चीज़ को ध्यान से देखना, तो इस इस सब की समझदारी जो है बढ़ जाती है खेल से। वहीं क्रीड़ा, क्रीड़ा मतलब गेम, गेम का बात करें तो ये केवल बच्चों के लिए सिर्फ मनोरंजन है। जी बिल्कुल, गेम क्या है, तब बच्चों के लिए मनोरंजन है, वो फ़ोन में देखेगा, टीवी में देखेगा, कंप्यूटर में खेलेगा गेम। इससे बच्चों के अंदर खेल के जितना फ़ायदेमंद नहीं होता है। बिल्कुल, एक बच्चा गेम खेल रहा है और एक बच्चा खेल खेल रहा, तो खेल में उसका पूरा बॉडी मूवमेंट करता है, बॉडी पूरा मूव करता है, मुड़ता है, छलांग लगाता है, दौड़ता है। खेल में बच्चे ऐसा करते हैं, लेकिन गेम में तो वो आराम से फ़ोन लेकर बैठ जाएगा, सोया रहेगा, गेम खेल रहा है। तो ये जो है इससे मनोरंजन का तो साधन होगा, मनोरंजन मात्र है, लेकिन इससे बच्चे के अंदर जितना फ़ायदेमंद खेल से होगा उतना गेम से नहीं होगा, क्योंकि गेम्स यानी कि क्रीड़ा टीवी मोबाइल पर बच्चे खेलते हैं, इससे इनकी दृष्टि में विकार आ सकती है। बिल्कुल सही। अब जो बच्चा गेम खेल रहा तो उसके अंदर तो शरीर में विकास नहीं होगा उतना जितना खेल जो खेल रहा है। अच्छा, दूसरी बात कि जब बच्चा टीवी मोबाइल फ़ोन में अगर गेम खेल रहा है, क्रीड़ा कर रहा है, तो बच्चे खेलते खेलते उनकी दृष्टि, दृष्टि मतलब आँख की रोशनी कम हो सकती है, कम पड़ सकती है, इसलिए लिखा है विकार आ सकती है। विकार मतलब कमी, दिक्कत। और न ही इससे बच्चे की शरीर फिट रह पाएगी। बिल्कुल सही। अब जो गेम खेल रहा है बच्चा आराम से पड़े पड़े चेयर पे बैठ के, तो इससे उसके शरीर में कोई वृद्धि की आ, शरीर जो है बिल्कुल आलस्य से भरा रहेगा तो फिट नहीं रह पाएगी। इसलिए खेल गेम्स की तुलना में ज़्यादा अच्छा है। बिल्कुल सही, खेल खेलना यानी कि स्पोर्ट्स, जिसमें बच्चा उछलता है, कूदता है, दौड़ता है, तो ये सब सारी चीज़ें होती है, तो खेल जो है गेम्स की तुलना में ज़्यादा ही अच्छा है। फिर अगर बात करें, उसके नीचे लिखा है, अतः खेल किसी भी व्यक्ति की आलोचना, यानी कि खेल जो है किसी भी व्यक्ति की आलोचना, सॉरी फॉर दैट, हाँ, अतः खेल किसी व्यक्ति की आलोचना के समझने में मदद करती है। यानी कि खेल क्या है, किसी भी व्यक्ति के आलोचना को समझने में मदद करती है। आलोचना मतलब क्या कि चलो उसको पकड़ो, उसको धरो, उसको मारो, उसको पीटो, ऐसे बच्चे खेलते हैं ना, तो यही है उसका आलोचना का मतलब। और उसे समय प्रबंधन के प्रति सख्त बनाता है। समय प्रबंधन मतलब कि टाइमिंग, जैसे मान लीजिए किसी को पकड़ना है, जैसे छूने वाला जो प्रथा चलता है कि उसको छूना है और एक भागता है, एक उसको छूता है, तो ये भावना जो होती है एक तरह से समय को भी प, समय को भी वो प्रबंधन करता है कि हम किसको कितने टाइम पर जल्दी से जल्दी समय में उसको आ, उसको छू लें ताकि अगला जो है अब वो किसी और को करेगा। ऐसा करके अलग-अलग खेल में खेलने की प्रथा है। फिर आगे लिखता है, और उसे समय प्रबंधन के प्रति सख्त बनाता है। बिल्कुल सही। साथ ही किसी भी प्रकार के खेल खेलने से सारा तनाव दूर हो जाता है। यानी कि कोई भी प्रकार का खेल हो, उस खेल को खेलने से अंदर जो तनाव की भावना है, टेंशन की भावना है, दिमाग से दूर हो जाती है, निकल जाती है और आप चिंता से राहत पा सकते हैं। यानी कि एक बच्चे को कहा जा रहा है कि एक बच्चे को खेल खेलना इसलिए ज़रूरी है ताकि उसके अंदर की जो टेंशन है, दिमाग दिमाग में जो गलत भावनाएँ चल रही है, गलत कुछ चीज़ें चल रही हैं, तो खेल खेलने से उसके अंदर सही चीज़ें आ सकती है और टेंशन दूर हो सकता है और आप चिंता से राहत पा सकते हैं। इसलिए खेल एक जीवन में आनंद और खुशी लाते हैं। यानी कि खेल जो है एक जीवन का बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट है, भाग है। इसको खेलने से आनंद और खुशी पाते हैं। तो इस तरीके से दोस्त, इस तरीके से दोस्त कुछ हम लोगों का ये चाइल्डहुड एंड ग्रोइंग अप का मोस्ट VVI क्वेश्चन था। तो आप आई होप कि आप ज़रूर इससे अच्छे से समझे होंगे और अपने नोटबुक में नोट किए होंगे। तो दोस्त आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे हम लोग अगले क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।